भला है, बुरा है, जैसा भी है, मेरा पती, मेरा देवता है, टॉक्सिक है, अब्यूजिव है, वाइलन भी है, मेरा नार्सिसिस पार्टनर, मेरा ट्विन फ्लेम है, सोल मेट है और ये बात मैं इसलिए बता रही हूँ, क्योंकि कई लोग जो ऐसे होते हैं ब्यूजिव रिलेशनशिप में, तो उनको लगता है कि वो ट्विन फ्लेम रिलेशनशिप में है, वो उसको वैलिडेशन देने के लिए ट्विन फ्लेम या सोल मेट रिलेशनशिप बोलने लगते बोलते हैं कि कोई connection है पर problem यहां पर यह हो जाती है या तो उनको यह वाहियात चीजे सिखाई जाती है शुरू से कि बला है बुरा है जैसा भी है उसको देवता मनो दूसरी चीज की बहुत जादा obsession हो जाता है आदत हो जाती है तो उसको validation देने के लिए वो लोग उस relationship को twin flame relationship या फिर soulmate connection का नाम देते हैं तोक्सिक relationship में trauma bonding इतनी strong हो जाती है कि एक partner या दोनों ही partner को ऐसे लगने लगता है कि यह कोई spiritual love है और जब उनको इन चीजों के बार में पता चलता है twin flame, soulmate, karmic तब उनके लिए और easy हो जाता है इस toxic relationship को continue करने का मैं ने जो पनी spiritual connection की प जैसे छोड़ना, वापस आजाना, ब्लॉक कर देना, फिर गायब होगा इतने महियों तक कोई सालों तक फिर वापस आ गए तो ऐसी similarities देखे जाती है और ऐसी similarities आपको एक toxic relationship में भी मिलेगी जिसको एक karmic relationship भी बोलते हैं पर यह similarity कहां मिलनेगी, abuse कैसे justified है, domestic violence कैसे justified है क्यो किसी पर अत्ताचार नहीं करता है, सबके साथ बड़ा अच्छा है, और उसका partner बड़ा ही toxic है, उसके साथ domestic violence करता है, तो अब कौन सा inner work करवाना है, कि उसको वो दिखा रहा हो, कि मैं आपको mirror दिखा रहा हूँ, कि तुम्ही ये changes लाने की जरू तो वो तो बिचारा वैसे ह कितना kind है, हाँ, ये हो सकता है दूसरे की त्रूस कोई मिल रहा है, कि वो सहरा है, तो उसको भगवान self love की तरफ ले जाना चाते है, कि ये तू deserve नहीं करता या करती, तू better deserve करती है, तो ये चीज मत सह, ये तेरे लिए नहीं है, और जब वो ऐसा कुछ कर दे आपके साथ, आप कैसे मान सकते हो कि वो आपका twin flame है, हो ही नहीं सकता है, हाँ, आप किसी और को मारपीट कर रहे हो, कहीं और अत्याचार कर रहे हो, फिर वो अत्याचार आपके साथ घूम के आ रहा हो, तब तो मैं पलगेले मान भी सकती हो, पर जब आप ऐसा कुछ कर ही नहीं रहे हो, बड़े ही नेक इंसान हो, और उसके बाद भी आपके साथ वाइलेंस हो रहा है, वो टॉलरेबल नहीं है, देखें, twin flame relationship में जो divine feminine होती है, वो पहले अवेकन हो जाती है, जो mostly लड़कियों के साथ होता है, और कई ऐसे आदमी भी होते हैं, जिनके अंदर feminine soul हो सकती है, तो उ उनको ना ऐसा लगने लगता है कि चलो, अब मुझे इसी ठीक करना है, मैं इस जर्नी पर हूँ, और ये कुछ भी कर रहा है, मेरे साथ क्या पता, ये मुझे दिखा रहा है वो चीज, ये चीज़े मुझे ठीक करने की जूरत है, मुझे inner work करने की जूरत है, और ये ही मेरा twin partner होगा, पर ऐसा आपको कार्मिक भी करा सकता है, कोई भी करा सकता है, कोई भी करा सकता है, कि वो आपको दिखा रहा हो, अपने थुरू की आपको खुद में ये चीज़ ठीक करने की जरूरत है, ये domestic violence का, physical assault का कोई excuse नहीं है, आप उसको validate नहीं कर सकते है, और जब आप ये proof करने लगते है, कि आप एक twin flame journey में हो, अपने toxic relationship को ऐसा नाम देने लगते है, तभी तो doctor, psychiatrist, psychologist ये बाते बोलने लगते है, कि ये सारी चीज़े बेकार होती है, आप तो बस नाम खराब कर रहे है, spiritual relationship का, एक अच्छा जो इतना divine connection होता है, उसका आप नाम ख higher frequency पे जाएंगे, उतना आप अपनी life में प्यार को attract कर सकते हैं, अपने soulmate को, अपने twin flame को attract कर सकते हैं, पर अगर आपकी frequencies low रहेगी, तो आप karmic partners को ही attract करते रहोगे अपनी life में, अगर चलिए ये भी माल लिया कि आप higher frequency पे चलेगा है, आप उने सारा inner work भी कर लिया, और उसके बाद भी आपका partner इतना जादा toxic है, तो क्या वो twin flame relationship है, ये karmic relationship है, तो छोड़ो, आप higher frequency पे जाओगे, वो अपने आप हट जाएगा, जो गलत है आपके लिए वो चला जाएगा, जो भी लोग spiritual journey पर है, तो आप ये चीज़ notice करना कि जब आप lower frequency पर आजाते हैं, आ जब आपकी frequencies low रहेगी, आप lower vibration पे रहोगे, पर जब आप higher frequency पे रहोगे, तो वो चला जाएगा, तो आपकी life में सब कुछ बढ़िया बढ़िया होता रहेगा, और higher frequency होने के बाविजूद भी कोई आपकी life में है, तो हो सकता है वो आपका twin flame हो, हो सकता है soulmate हो, क्योंकि फ तो वो चला जाएगा आपकी life से, और सुधार से मेरा मतलब ये है, कि आप higher frequencies पर होंगे, तो आपकी life से automatically ऐसे toxic लोग चले जाएगे, आप अच्छे चीजों को attract करोगे, अच्छे लोगों को attract करोगे, पर देखिए, मैं ये नहीं कह रही हूँ कि अगर आप गलत लोगों को आपके साथ गलत हो रहा है, तो आप बुरे इंसान है, मैं higher frequencies पर जाने के लिए बोलती हूँ, मैं detachment practice करने के लिए बोलती हूँ, क्योंकि ये ऐसे toxic relationship में, जो ये ऐसा cycle होता है, उसमें बहुत काम आता है, जो लोग ऐसे trauma bonding में फसे रहते हैं, उनके लिए ये बहुत ही अच आपको याद आती रहेगी, क्योंकि detachment नहीं हुआ है, आप अपनी healing नहीं कर रहे है, तो होगा ख्याना कि आपकी frequency is low ही रहेगी, और फिर से उसी तरीके का कोई बेकार इंसान आपकी life में आ जाएगा, आप वैसे ही बेकार बेकार लोग अट्रैट करते रहोगे, आपको फिर अगर ब्रेकप भी कर लेते हो, या वही छोड़ कर चला गया, आपको दूसरा पार्टनर भी फिर ऐसा ही मिलेगा, या आप चाहोगे कि ऐसा ही मिले कि जिस पर आप dependent रहो, तो फिर आप बार बार उसी cycle में फसे रहो, आपकी twin partner के साथ, आपका equal relationship होता है, आपक करना होगा, योगा करना होगा, जर्नल लिखना होगा, gratitude शो करना होगा, भगवान को, universe को, जहां पर equal relationship है, बहुत ही सुन्दर relationship है, आपकी growth भी हो रही है, वही आपका soul meat है, वही आपका twin flame है, तो आप लोग toxic relationship को twin flame relationship का नाम देकर glorify मत करिये, क्योंकि ये गलत है, मैं समझ स सब्तियों की trauma bonding हो जाता है, पर आप अपनी spiritual health का ध्यान रखेंगे, तो आप उस abusive relationship से निकल सकते है, आपकी growth भी होगी, हर तरीके से आपकी growth होगी, और आपके लिए ही बेटर रहेगा,